तो दो क्वेश्चन हो गया, थर्ड क्वेश्चन लेते हैं अपन, थर्ड क्वेश्चन लेते हैं। थर्ड क्वेश्चन है defined array and explain and explain its type, ठीक है ना। तो अभी ये जो क्वेश्चन है ये दो मार्क्स के लिए भी आता है और चार मार्क्स के लिए भी आता है। तो हमने जो सुपर ट्वेंटी फाइव के क्वेश्चन दिए हैं ना आपको ग्रुप में, वो दो मार्क्स चार मार्क्स दोनों को कंसिडर करके दिया, तो वो पढ़ो खाली बस। तो array क्या रहता है, array क्या रहता है, array is a collection of collection of similar type of data. जैसे जैसे अभी सभी स्टूडेंट जो मेरा लेक्चर देख रहे हैं वो array ऑफ स्टूडेंट्स है, वो array ऑफ स्टूडेंट्स है, क्योंकि सब लोग एक ही टाइप के एक ही टाइप के स्टूडेंट्स है, सब सभी लोग स्टूडेंट्स है। तो you all are collection of student, तो मैं बोल सकता हूँ कि you are array of student, ठीक है ना। तो array is basically a collection of similar type. ये सिमिलर टाइप कुछ भी हो सकता है, इंट हो सकता है, फ्लोट हो सकता है, डबल हो सकता है, लॉन्ग हो सकता है, कैर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। अभी ये जो array है, ये जो array है, इसके अंदर वैल्यू स्टोर कैसे होता है, इंडेक्स से, और वैल्यू रिट्राइव भी कैसे होता है, इंडेक्स से। ये जो array है इसके अंदर वैल्यू स्टोर कहाँ से करते हैं हम लोग, जीरोथ इंडेक्स से, और खत्म कहाँ पे करते हैं, जो लेंथ है माइनस वन तक। तो इसका एक एग्जाम्पल मैं दिखाता हूँ यहाँ पे आपको। ये एक एग्जाम्पल है। ये जो array है ना, ये जो array है वो चालू किधर से हुआ, जीरो से चालू हुआ, जाएगा कहाँ तक, ये नाइन तक जाएगा। मतलब टोटल नंबर ऑफ वैल्यूज कितने स्टोर होंगे इसमें, दस स्टोर होंगे। तो ये जो पहला पहला जो जीरोथ इंडेक्स है ना, इसको बेस इंडेक्स भी बोलते हैं। मैं जो पॉइंट बोल रहा हूँ ना बच्चों, ये लिख लो आप लोग, ठीक है ना, क्योंकि एग्जाम में तुमको याद नहीं रहेगा जो तुम पढ़ते हो वो, क्योंकि उसका लैंग्वेज एकदम अलग है। मैं जो बता रहा हूँ सिंपल लैंग्वेज में बता रहा हूँ, तो लिख लो वो। जीरोथ इंडेक्स को बेस इंडेक्स बोलते हैं। तुम्हारा जो array में वैल्यू एक्सेस होता है वो भी, तुम्हारे array में जो वैल्यू एक्सेस होता है वो भी इंडेक्स से होता है, और वैल्यू रिट्राइव भी जो होता है वो भी इंडेक्स से ही होता है, ठीक है ना। तो array दो टाइप का है, एक को बोलते हैं वन डी array, दूसरे को बोलते हैं टू डी array. अभी तुमको ये नहीं पता कि वन डी array क्या रहता है, टू डी array क्या रहता है, तो तुम लोग उसका डिक्लेरेशन याद रखो। कैसे लिखते हो उसका डिक्लेरेशन, एकदम सिंपल है। वन डी याद रहेगा तो टू डी अपने आप याद रहेगा। तो वन डी array कैसे लिखेंगे, int int a square bracket equals to new int और स्क्वायर ब्रैकेट में साइज। तो अगर मैंने थ्री बोला तो इसका साइज थ्री हो जाएगा। ये वन डी array का डिक्लेरेशन है। अगर मेरे को टू डी array लिखना है तो इसमें चेंज क्या होगा, यहाँ पे एक जो स्क्वायर था उसके बदले दो स्क्वायर आ जाएगा, ए स्क्वायर एक और आ जाएगा, ये दूसरा स्क्वायर आ जाएगा। यहाँ पे भी एक स्क्वायर ब्रैकेट के बदले क्या आ जाएगा, दो स्क्वायर ब्रैकेट आ जाएगा। ये टू डी array हो गया। वन डी array में एक फॉर लूप लगेगा, टू डी array में दो फॉर लूप लगेगा, यही दोनों में डिफरेंस है। तो one D array is one D array is basically of defined length. मैंने अगर बोला कि मेरे को पांच साइज का array चाहिए तो यहाँ पे लेंथ में क्या आ जाएगा, इसके नीचे लिख देता हूं मैं वन डी array. ये जो मैं बोल रहा हूं ना बच्चों, लिख के लो।
आप लोग भी लिख सकते हो। तो वन डी array में अगर देखोगे तो मैंने यहाँ पे साइज डिफाइन किया, टेन का साइज है, मतलब ये मैक्सिमम वैल्यू कितना स्टोर करेगा, दस। अगर मैंने वन डी array जो बनाया है वो दस साइज का बनाया तो मेरा फॉर लूप कितनी बार घूमना चाहिए, दस बार घूमना चाहिए। तो चालू कहाँ से होगा, जीरो से, एंड कहाँ पे होगा, नाइन तक। हर बार क्या प्रिंट करेगा, आई को। तो ये होने के बाद में one D two D array का डिक्लेरेशन होने के बाद में इसका अगर एग्जाम्पल देखोगे तो यहाँ पे दिया हुआ है। तो ये वन डी का एग्जाम्पल है। अभी यहाँ पे क्या किया है, एक एक array बनाया जिसका साइज पांच है। ये जो पांचों वैल्यू को लिखा हुआ है, जीरो पे दस डाल दिया, वन पे बीस डाल दिया, टू पे तीस डाल दिया, थ्री पे थ्री पे फोर्टी डाल दिया और फोर पे फिफ्टी डाल दिया। अब इसको ट्राइवर्स करने के लिए मैं कहाँ से कहाँ तक जाऊंगा, जीरो से लेके उसके लेंथ तक। तो देखो यहाँ पे जीरो से लेके लेंथ तक गए, लेस देन लिखा है, लेस देन लिखा मतलब क्या करेगा वो, लेंथ माइनस वन तक जाएगा। और हर बार अंदर क्या प्रिंट कर रहा है, ए ऑफ आई, क्योंकि मेरे array का नाम क्या है, ए है। तो फर्स्ट टाइम पे क्या प्रिंट होगा, टेन, दूसरे टाइम पे ट्वेंटी, फिर थर्टी, फिर फोर्टी, फिर फिफ्टी, ऐसे प्रिंट होगा।